Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में भी हम लोग अपना 100 days of deep learning playlist continue करेंगे। सो, पिछले 8-9 वीडियोस से हम लोग transformer architecture पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं एंड ऑनेस्टली हम लोग transformer architecture नहीं पढ़ रहे हैं, हम transformer architecture में जो भी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स यूज होते हैं वो पढ़ रहे हैं। सो, अभी तक हमने 3-4 बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर की, जैसे कि self-attention क्या होता है, multi-head attention क्या होता है, पोजिशनल एनकोडिंग क्या होता है, <clears throat> लेयर normalization क्या होता है। ये सारे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हमने बहुत डिटेल में पढ़े and now we are ready to actually deep dive into the transformer architecture. शायद आपको याद होगा जब मैंने ट्रांसफॉर्मर्स पढ़ाना शुरू किया था तो मैंने आपसे ये बात शेयर की थी कि मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस मुझे ये बताता है कि मैं डायरेक्टली आपको transformer architecture ना पढ़ाऊं, because अगर मैं आपको डायरेक्टली आर्किटेक्चर पढ़ाने के प्रोसेस में अलग-अलग कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश करूंगा कि self-attention क्या होता है, पोजिशनल एनकोडिंग क्या होती है, तो फिर आप आर्किटेक्चर को भूल जाओगे और आप इन कॉन्सेप्ट्स पे ज़्यादा फोकस करोगे। तो फिर that is why मैंने ये पेडागॉजी यूज़ की कि पहले मैंने आपको सारे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स पढ़ा दिए और अब फाइनली जब आपको ये एस्पेक्ट्स अच्छे से समझ में आ गए तो अब मैं आपको ये पढ़ाने वाला हूँ कि कैसे इन एस्पेक्ट्स को यूज़ करके ट्रांसफॉर्मर्स का आर्किटेक्चर डेवलप किया गया। सो, अब गोइंग फॉरवर्ड अगले 2-3 वीडियोस में मैं आपके साथ ट्रांसफॉर्मर्स का जो एग्जैक्ट आर्किटेक्चर है वो डिस्कस करने वाला हूँ बहुत ही डिटेल में। अ, शायद आपको ऑलरेडी ये पता होगा कि transformer architecture consist of two parts, one is encoder and the second one is decoder. तो इस वीडियो का प्लान है कि इसमें हम लोग ट्रांसफॉर्मर का जो Encoder पार्ट है उसको बहुत डिटेल में समझेंगे। सो, मैंने अ, बहुत प्रैक्टिकल टेक्निक यूज़ किया है इस पूरे वीडियो को शूट करने में। इन द सेंस मैंने एग्जाम्पल्स लिए हैं uh, पूरी चीज़ को समझाने के लिए। एग्जाम्पल सेंटेंस के थ्रू पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन फ्लो कैसे होता है वो समझाया है और फाइनली हर वाई को भी आंसर करने की कोशिश की है। सो ऑल इन ऑल मेरा ये भरोसा है कि अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हो तो आपको ट्रांसफॉर्मर्स आर्किटेक्चर का Encoder वाला पार्ट बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। So I am really excited. I know आप लोगों ने भी बहुत वेट किया है इस पर्टिकुलर वीडियो का। सो now it's time कि हम लोग इसको पढ़ना स्टार्ट करें। So let's start.
सो मैं एक बार फिर से रीआइटरेट कर देता हूँ कि हम इस वीडियो में क्या करने वाले हैं। सो, इस वीडियो में और अगले एक दो वीडियोस में हम लोग ट्रांसफॉर्मर्स का जो आर्किटेक्चर है उसको बहुत डीपली समझने की कोशिश करने वाले हैं। सो, ये जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, this is a very famous diagram और यही आपका ट्रांसफॉर्मर्स का आर्किटेक्चर है। The only problem with this diagram is that it is very complex.
और इसको अच्छे से समझना थोड़ा मुश्किल काम है। सो दैट इज़ वाई मेरा प्लान है कि मैं सब कुछ आपको आराम से समझाऊंगा, बट उसके पहले एक प्री रिक्विजिट है। प्री रिक्विजिट क्या है कि आपको इस प्लेलिस्ट में अभी तक मैंने जो भी पढ़ाया है ट्रांसफॉर्मर्स के अराउंड, वो आपको पता होना चाहिए। सो, अगर आप थोड़ा पीछे जाओगे इस प्लेलिस्ट में तो आपको दिखाई देगा कि मैंने अभी तक नाइन वीडियोस बनाए हैं, ठीक है। It starts with introduction to transformer, उसके बाद there are five videos on the topic of self attention, जहाँ पे बहुत डिटेल में हर चीज़ कवर की गई है, क्वेरी की वैल्यू वेक्टर्स क्या होते हैं, इंट्यूशन क्या होता है self-attention का, मेन गोल क्या होता है self-attention का, ये सब कुछ मैंने समझाया है, ये आपको पहले से पता होना चाहिए। उसके बाद एक वीडियो आपको देखना है multi-head अटेंशन के ऊपर, उसके बाद पोजिशनल एनकोडिंग क्या होता है, और लास्टली लेयर normalization क्या होता है। इतना आपको देख करके रेडी रहना है। I know छोटी बात नहीं है, अराउंड सेवन आवर्स का कंटेंट है तो थोड़ा टाइम लगेगा, बट अगर आप ये देख करके रेडी रहोगे तो फिर आपको आज का जो वीडियो है और जो नेक्स्ट वीडियो होने वाला है वो बहुत आसानी से समझ में आएगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया है, मैंने आ, इस पूरे transformer architecture को दो पार्ट्स में ब्रेक डाउन कर दिया है। इस वीडियो में हम लोग सिर्फ फोकस करेंगे Encoder के आर्किटेक्चर के ऊपर, ठीक है, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फोकस करेंगे डीकोडर के आर्किटेक्चर के ऊपर। जानबूझ के मैंने ऐसा किया बिकॉज एक ही वीडियो में अगर दोनों कवर करने जाएंगे तो पहला तो वीडियो लंबा हो जाएगा, दूसरा थोड़ा भारी पड़ेगा। सो ब्रेक डाउन कर दिया पूरे टास्क को। आज के जो वीडियो का मेन गोल है वो है Encoder का आर्किटेक्चर को अच्छे से समझना, और प्री रिक्विजिट क्या है कि आपने ये सारे वीडियोस अच्छे से देख रखे हैं। अगर ये बातें आपको समझ में आ गई तो now we are ready to move on to the topic of the day, that is transformers encoder architecture. तो चलो गाइज, ट्रांसफॉर्मर्स का जो Encoder है उसका आर्किटेक्चर समझने की जर्नी को स्टार्ट करते हैं, और जर्नी को वहीं से स्टार्ट करते हैं जहां से सारी चीज़ शुरू होती है, इस डायग्राम से। सो ये जो डायग्राम है ये आपके ट्रांसफॉर्मर्स का पूरा आर्किटेक्चर को रिप्रेजेंट करता है, विच मीन्स Encoder का आर्किटेक्चर भी इसके अंदर है, डीकोडर का भी आर्किटेक्चर इसके अंदर है। बट द प्रॉब्लम इज कि ये डायग्राम थोड़ा डिफिकल्ट है। फर्स्ट टाइम को इस डायग्राम को देखेगा ना तो उसको थोड़ा सा ना डर लगेगा, थोड़ा सा क्लटर्ड लगेगा और थोड़ी सी चीज़ें कम समझ में आएंगी। बट फिर भी अगर मैं इस डायग्राम को थोड़ा सिंप्लीफाई करने की कोशिश करूं तो फिर चीज़ें आसान हो जाएंगी। जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि यार चलो आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, बट क्या आपको ये समझ में आ रहा है कि इस पूरे डायग्राम में दो पार्ट्स हैं? सो एक पार्ट उसमें से ये है रफली स्पीकिंग, और दूसरा पार्ट आपका ये है।
तो आप बोलोगे हाँ ये बात तो सही दिखाई दे रही है कि हमारे पास हमारा ये जो आर्किटेक्चर है इसमें दो पार्ट्स दिखाई दे रहे हैं। तो इसको हम क्लियरली ना आ, लिख सकते हैं। ये जो पार्ट है ये हमारा Encoder पार्ट है और ये जो पार्ट है ना ये हमारा डिकोडर पार्ट है। इतना तो हम सीधे सीधे देख सकते हैं। तो क्या हम इसका एक सिंप्लीफाइड रिप्रेजेंटेशन बना सकते हैं? बिल्कुल। ये रहा हमारे ट्रांसफॉर्मर्स का सिंप्लीफाइड रिप्रेजेंटेशन। क्या है simplified representation? That it is a box which contains two more boxes. One is the encoder part and another is decoder part. इतना तो आप किसी बच्चे को भी समझा सकते हो कि ट्रांसफॉर्मर एक बॉक्स है जिसके अंदर दो और बॉक्सेस रखे हुए हैं, एक Encoder वाला बॉक्स है और एक डिकोडर वाला बॉक्स है। ये हो गया सबसे सिंपलेस्ट डेफिनेशन इस पूरे आर्किटेक्चर का। अब इसमें थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी ऐड करते हैं। कॉम्प्लेक्सिटी क्या है? अगर आप नोटिस करो तो Encoder वाले ब्लॉक के बगल में और डिकोडर वाले ब्लॉक के बगल में, इन दोनों जगह पे एन एक्स लिखा हुआ है। यहाँ पर एन एक्स का मतलब क्या है कि यहाँ पर सिर्फ एक Encoder ब्लॉक नहीं है, but there are multiple such blocks. Similarly यहाँ पे सिर्फ एक डिकोडर ब्लॉक नहीं है, there are multiple such decoder blocks. अगर आप ट्रांसफॉर्मर्स का ओरिजिनल पेपर पढ़ने जाओगे, attention is all you need, तो वहाँ पे आपको पता चलेगा कि उन लोगों ने Encoder के लिए सिक्स ब्लॉक्स यूज किए हैं और डिकोडर के लिए भी सिक्स ब्लॉक्स यूज किए हैं। ऐसा कोई मैजिकल नंबर नहीं है, ये एक्सपेरिमेंटेशन से उन्होंने अचीव किया कि सिक्स उनको सबसे अच्छे रिजल्ट्स दे रहा है। तो अगर इस फैक्टर को अब हम कंसिडर करें तो हमारा जो नया रिप्रेजेंटेशन है ट्रांसफॉर्मर का वो कुछ ऐसा दिखाई देगा कि अभी भी इसमें एक Encoder पार्ट है और एक डिकोडर पार्ट है, बट जो Encoder पार्ट है उसमें सिक्स Encoder ब्लॉक्स हैं लाइक दिस, और उसमें सिक्स डिकोडर ब्लॉक्स हैं लाइक दिस। तो ये हमने एक और लेवल ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी ऐड की हमारे सिंप्लीफाइड रिप्रेजेंटेशन में। अब सवाल ये आता है कि क्या ये सारे के सारे ब्लॉक्स आइडेंटिकल ब्लॉक्स हैं? The answer is yes. ये सारे के सारे ब्लॉक्स बिल्कुल आइडेंटिकल हैं, मतलब इनके अंदर का आर्किटेक्चर बिल्कुल सेम कॉपी पेस्ट है। इसका मतलब यह है कि अगर आपने एक ब्लॉक को समझ लिया तो आप बाकी पाँचों ब्लॉक्स भी ऑटोमेटिकली समझ गए। तो फिर ऑब्वियस सी बात है, अब हमारा फोकस है एक सिंगल ब्लॉक को समझना कि एक सिंगल Encoder ब्लॉक के अंदर क्या चलता है। अगर मैं ये समझ गया तो मुझे Encoder का पूरा आर्किटेक्चर समझ में आ जाएगा। सही बात है। तो अब देखो, अब हम घुसेंगे एक सिंगल Encoder ब्लॉक के अंदर और ये है उसका मैग्नीफाइड रिप्रेजेंटेशन। थोड़ा हमने जूम इन किया तो पता चला कि हर Encoder ब्लॉक के अंदर दो और छोटे-छोटे ब्लॉक्स होते हैं। So every encoder block consists of two things. First is a self attention block and second is a feed forward neural network. Self attention आपने पढ़ रखा है और feed forward neural network आपने बहुत पहले पढ़ा था, तो आई होप आपको अभी तक याद है। सो अगर कोई भी आपसे पूछ ले कि भाई ट्रांसफॉर्मर्स के अंदर एक Encoder होता है, Encoder के अंदर सिक्स आइडेंटिकल Encoder ब्लॉक्स होते हैं, तो बताओ हर Encoder ब्लॉक में क्या होता है। तो आपको सिंपली बस एक बात बोलनी है कि उस Encoder ब्लॉक के अंदर दो चीजें होती हैं, पहला एक self-attention मॉड्यूल और दूसरा एक feed-forward neural network. अब ऑब्वियसली अगला क्वेश्चन ये आएगा कि चलो ये तो समझ में आ गया कि मोटा-मोटा यहाँ पे दो चीजें एग्जिस्ट करती हैं, बट एग्जैक्टली होता क्या है वो कैसे समझ में आएगा, तो वो आपको अगले डायग्राम से समझ में आएगा। अब अच्छी बात क्या है कि हम वहीं पहुँच गए जहाँ से हमने शुरू किया था। हमने यहाँ से शुरू किया था and we are back to the same place. So this is the actual representation of a encoder block. एक असली Encoder ब्लॉक में एग्जैक्टली ये आर्किटेक्चर फॉलो होता है। तो you can see this is the self-attention block. यहाँ पे multi-head attention लिखा हुआ है because self-attention multi-head attention आपको पता है उनके बीच में क्या रिलेशनशिप है। और ये है आपका feed-forward neural network वाला ब्लॉक। बट अगर आप ध्यान दो तो इसके अलावा भी काफ़ी वायर्स और ब्लॉक्स आपको दिखाई दे रहे होंगे, जैसे कि एक ब्लॉक आपको दिखाई दे रहा है ऐड एंड नॉर्म, यहाँ पे भी आपको सेम ब्लॉक दिखाई दे रहा है। उसके बाद आपको ये रेजिडुअल कनेक्शंस दिखाई दे रहे होंगे। तो a lot of things are going on inside this encoder block और वही हमें इस वीडियो में समझना है बहुत ध्यान से। तो ठीक है, इस पॉइंट पे अगर आपको ये सारे कनेक्शंस और कॉम्प्लेक्सिटी अगर नहीं भी समझ में आ रही है तो कोई बात नहीं, वही हमारे इस वीडियो का गोल है। बट अब अगर हम वापस जूम आउट करके बाहर जाएँ तो हमें ये डायग्राम समझ में आता है कि अगर आपसे कोई पूछे कि ट्रांसफॉर्मर्स का Encoder कैसा दिखता है तो वो ऐसा नहीं दिखता। ये सिंप्लीफाइड रिप्रेजेंटेशन है, एक्चुअली वो ऐसा दिखाई देता है। सो होता क्या है कि आप यहाँ से इनपुट भेजते हो, एक सेंटेंस भेजते हो या बैच ऑफ सेंटेंसेस भेजते हो, और वो घुसता है फर्स्ट Encoder ब्लॉक में, राइट। और फर्स्ट Encoder ब्लॉक ऐसा दिखाई देता है। फर्स्ट Encoder ब्लॉक का जो आउटपुट होता है वो निकलता है और वो जाके किससे मिलता है, सेकेंड Encoder ब्लॉक से। और सेकेंड Encoder ब्लॉक आइडेंटिकली बिल्कुल वैसा ही दिखाई दे रहा है। फिर इसके अंदर भी प्रोसेसिंग होती है, फिर इससे जो आउटपुट निकलता है वो थर्ड वाले के लिए इनपुट बनता है, जो इससे आउटपुट निकलता है वो फोर्थ वाले के लिए बनता है, एंड सो ऑन। और फाइनली हमारा जो सिक्स्थ Encoder ब्लॉक है, यहाँ से जो आउटपुट निकलता है वो जाता है डीकोडर की तरफ।
तो सबसे पहले आई रियली होप आपको ये पूरा का पूरा जो सिंप्लीफिकेशन मैंने किया पूरे के पूरे आर्किटेक्चर का, वो आपको समझ में आ गया। This is how the architecture of a encoder block looks like. ठीक है, अब बस हमारा गोल क्या है कि हम ये जो अंदर चीजें चल रही हैं उसको समझने की कोशिश करेंगे। In fact what I will do is कि मैं एक एग्जाम्पल सेंटेंस लूंगा और उसको यहां से मैं भेजूंगा और फिर उसकी जो पूरी जर्नी रहेगी इस Encoder ब्लॉक में हम उसको ट्रैक करेंगे और उसको ट्रैक करने के प्रोसेस में आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा कि Encoder architecture होता कैसा है। ठीक है, तो आई रियली होप आपको यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और एकदम हाउ पार्ट में घुसते हैं। अब गाइज आगे का पूरा एक्सप्लेनेशन देने के लिए मैंने एक नया पेज बना लिया और इस नए पेज में पूरा का पूरा जो Encoder architecture है उसको पेस्ट कर लिया है और यहीं पर अब मैं आपको पूरी चीज़ एक्सप्लेन करूंगा। साथ ही साथ मैंने ये पूरा का पूरा आर्किटेक्चर भी हैंडी रखा है कि कभी भी अगर मुझे इसको रेफ़र करना हुआ मैं रेफ़र कर पाऊँ। तो ये सेटअप मैं बस आपको समझा रहा था। अब हम क्या करेंगे, हम एक एग्जाम्पल लेंगे, एक एग्जाम्पल सेंटेंस लेंगे और उसको हम इस Encoder के अंदर डालेंगे और उसकी जर्नी कैसी रहेगी वो हम समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि हमारा जो एग्जाम्पल सेंटेंस है वो है हाउ आर यू. ठीक है, ये हम भेज रहे हैं हमारे Encoder के पास। रियलिटी में आप एक सेंटेंस नहीं भेजते हो, आप मल्टीपल सेंटेंसेस एक साथ भेजते हो, बैचेस ऑफ डेटा भेजते हो, but it's the same thing. फिलहाल आप मान सकते हो कि आपके बैच में सिर्फ एक ही आइटम है, which is this sentence how are you. अब Encoder के मेन पार्ट्स में घुसने के पहले अगर आप नोटिस करो तो यहाँ पर एक इनपुट बोल करके ब्लॉक है। अब ये इनपुट ब्लॉक भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर तीन बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप्स एग्जीक्यूट होते हैं। सो Encoder को इनपुट मिलने के पहले तीन ऑपरेशंस परफॉर्म किए जाते हैं और पहले हम वो ऑपरेशंस डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो मैंने फिर से एक डायग्राम बना रखा है सब कुछ समझाने का। सो यहां से हमारा सेंटेंस इस इनपुट ब्लॉक में घुसेगा। ठीक है, ये इनपुट ब्लॉक में घुसा। अब इस इनपुट ब्लॉक में जैसा कि मैंने बोला, there are three operations that are going to be performed on this particular sentence, and the first operation is tokenization. So आपने अगर एनएलपी पढ़ा है तो आपको पता होगा टोकनाइजेशन क्या होता है। टोकनाइजेशन का बेसिक फंडा है कि आप एक गिवन सेंटेंस को टोकन्स में डिवाइड करते हो। Tokens could be a single word, two words, three words, depend करता है। फिलहाल हम वर्ड लेवल टोकनाइजेशन कर रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा ये जो टोकनाइजर ब्लॉक है ये क्या करेगा, हमारे सेंटेंस को ब्रेक डाउन करेगा इनटू वर्ड्स, और ये रहा इसका आउटपुट। यू कैन सी एक वर्ड बन गया हाउ, एक बन गया आर, एक बन गया यू, एकदम सिंपल। ठीक है, अब बात करते हैं दूसरे ऑपरेशन की। ये ऑपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। सो ऑपरेशन क्या है? ऑपरेशन है टेक्स्ट वेक्टराइजेशन। इसका मतलब ये हुआ कि आपका Encoder या फिर जो ट्रांसफॉर्मर है वो वर्ड्स को प्रोसेस नहीं कर सकता, बिकॉज कम ऑन, कोई भी मशीन वर्ड्स को प्रोसेस नहीं कर सकती, आपको किसी तरीके से उसको नंबर्स में कन्वर्ट करना पड़ता है। और यहाँ पर हम जो टेक्स्ट वेक्टराइजेशन टेक्निक यूज़ करते हैं उसको हम एम्बेडिंग्स बुलाते हैं, और इसके बारे में हमने डिटेल्ड डिस्कशन किया था। तो हम क्या करेंगे, हर वर्ड को पकड़ेंगे और उसको इस एम्बेडिंग लेयर में डालेंगे। और इस एम्बेडिंग लेयर का काम क्या होगा कि for every word it will generate a vector, ठीक है। और हमारे केस में it will be a 512 dimensional vector, मतलब हाउ वर्ड के लिए हमारे पास 512 नंबर्स का एक रिप्रेजेंटेशन तैयार हो जाएगा। अगेन ये सब कुछ हम काफ़ी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, तो ज़्यादा डिटेल्स में मैं नहीं जाऊंगा। तो इस पॉइंट पे क्या हुआ, हाउ अंदर गया, उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमें ये वेक्टर मिल गया, आर गया उसके कॉरस्पॉन्डिंग ये वेक्टर मिल गया, यू गया उसके कॉरस्पॉन्डिंग ये वेक्टर मिल गया। ऑपरेशन नंबर 2 ओवर। अब आता है थर्ड ऑपरेशन। सो इस पॉइंट पे मेरे पास मेरा सेंटेंस है और मैंने उसको टोकनाइज कर लिया, उसको वेक्टर्स में कन्वर्ट कर लिया। बट द प्रॉब्लम इज मेरे पास इस बात का कोई इंफॉर्मेशन नहीं है कि कौन सा वर्ड पहले आता है, कौन सा वर्ड बाद में आता है। एंड गेस व्हाट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको हमेशा पता होना चाहिए कि आपके सेंटेंस में कौन से वर्ड्स पहले आ रहे हैं, कौन से वर्ड्स बाद में आ रहे हैं, राइट। तो ये पोजिशनल इंफॉर्मेशन ऐड करने के लिए हम एक टेक्निक यूज करते हैं जिसको हम पोजिशनल एनकोडिंग बुलाते हैं, जिसको हमने काफी डिटेल में एक वीडियो में डिस्कस भी किया है। सो पोजिशनल एनकोडिंग क्या करता है कि फॉर ईच पोजिशन, जैसे पोजिशन नंबर 1 के कॉरस्पॉन्डिंग वो एक वेक्टर जनरेट करेगा जो कि फिर से 512 डायमेंशन का ही होगा। सिमिलरली पोजिशन नंबर 2 के लिए भी वो एक वेक्टर जनरेट करेगा जो कि 512 डायमेंशनल वेक्टर होगा। एंड सिमिलरली पोजिशन नंबर 3 के लिए भी वो एक वेक्टर जनरेट करेगा, अगेन 512 डायमेंशन का वेक्टर। अब हमें क्या करना है कि हमें अपने एम्बेडिंग वेक्टर्स को उनके कॉरस्पॉन्डिंग पोजिशन वेक्टर के साथ ऐड कर देना है। सो बेसिकली हम इन दोनों वेक्टर्स को ऐड कर देंगे, इन दोनों वेक्टर्स को ऐड कर देंगे और इन दोनों वेक्टर्स को ऐड कर देंगे। और इन पूरे एडिशन ऑपरेशंस के बाद हमें फिर से तीन नए वेक्टर्स मिलेंगे, x1, x2, x3। x1 क्या है? x1 है हमारा हाउ के corresponding position encoded embedding. X two क्या है, आर के corresponding positional M positional encoding embedded vector. काफ़ी टंग ट्विस्टर हो गया, but you get the feeling. और लास्ट वाला है यू के कॉरस्पॉन्डिंग वेक्टर। तो इस पॉइंट पे मेरे पास मेरे हर वर्ड के लिए एक एम्बेडिंग वेक्टर है जिसमें ये इंफॉर्मेशन भी है कि वो सेंटेंस में कहाँ एग्जिस्ट करता है, और यही मेरा इनपुट बनेगा। ये तीनों वेक्टर्स मेरे इनपुट बनेंगे जो कि Encoder के अंदर जाएंगे। तो इतना कुछ होता है इस पर्पल इनपुट ब्लॉक के अंदर। और अब हम इस तरफ मूव करने वाले हैं। तो I really hope आपको अभी तक का सब कुछ समझ में आ गया। सो गाइज, इनपुट तक की चीज़ें तो हमें समझ में आ गई, और इस पॉइंट पे हमारे पास हर वर्ड के कॉरस्पॉन्डिंग एक एम्बेडिंग वेक्टर है जिसके अंदर पोजीशन का भी इंफॉर्मेशन है। यहाँ तक हम पहुँच चुके हैं। अब हम एंटर करेंगे इस फर्स्ट Encoder ब्लॉक के अंदर और देखेंगे कि यहाँ पर अंदर क्या ऑपरेशंस होने वाले हैं। और शुरुआत में सबसे पहले मैं इतने ऑपरेशंस पे फोकस करूँगा जहाँ पर आप multi-head attention अप्लाई कर रहे हो और normalization अप्लाई कर रहे हो। ये वाला पार्ट हम लोग पहले देखेंगे, ठीक है। तो अगेन मैंने एक डायग्राम बना रखा है और इस डायग्राम के थ्रू मैं आपको पूरी चीज़ एक्सप्लेन करूंगा। जस्ट अ क्विक रिमाइंडर, अभी तक ये जो हमारे इनपुट वेक्टर्स हैं, ये जो तीनों इनपुट वेक्टर्स हैं, ये सब के सब 512 डायमेंशन के हैं, ठीक है। अब क्या होगा कि ये तीनों वेक्टर्स अंदर घुसेंगे इस Encoder ब्लॉक के और इनको सबसे पहले मिलेगा ये multi head attention block, which is this one, ठीक है। तो अगेन सिंस मैं ये सब कुछ बहुत डिटेल में आपको पढ़ा चुका हूँ, मैं डीप में नहीं जाने वाला। मैं दोबारा से आपको एक्सप्लेन नहीं करूँगा कि क्वेरी की वेक्टर्स क्या होते हैं, उनका इंटरेक्शन क्या होता है, स्केलिंग क्यों करते हो, ये सब चीज़ें मैं आपको नहीं बताऊंगा। ये आपको खुद से जाकर के पीछे वाले वीडियोस में समझना पड़ेगा। जिन लोगों ने वो वीडियोस देख रखा है उनको शायद याद होगा कि आप सेल्फ है, अ, self-attention इसलिए अप्लाई करते हो because आपका जो एम्बेडिंग वेक्टर होता है उसमें एक प्रॉब्लम होती है, और वो प्रॉब्लम होती है कि ये कॉन्टेक्चुअल नहीं होता, राइट। मतलब ये हुआ कि रिवर बैंक एक सेंटेंस है और मनी बैंक दूसरा सेंटेंस है। इन दोनों सेंटेंसेस में बैंक वर्ड यूज हो रहा है, बट दोनों ही जगहों पे एम्बेडिंग बिल्कुल सेम होगा।
और ये अच्छी बात नहीं है। वाई? बिकॉज यहाँ पर बैंक एक इंस्टीट्यूशन के कॉन्टेक्स्ट में है, यहाँ पर बैंक एक जगह के कॉन्टेक्स्ट में है। तो ऑब्वियसली ये दो वर्ड्स दो अलग मीनिंग बयां कर रहे हैं, तो इन दोनों का एम्बेडिंग वेक्टर अलग होना चाहिए था। But unfortunately embedding vectors context को काउंटर नहीं करते या फैक्टर नहीं करते, तो आपको यहीं पर self-attention लगाना पड़ता है। जैसे ही आप self-attention लगाओगे, आप नोटिस करोगे कि जो बैंक का एम्बेडिंग वेक्टर है और जो मनी बैंक वाले बैंक का एम्बेडिंग वेक्टर है वो बदल जाता है। मतलब वो आसपास वाले वर्ड्स को भी फैक्टर इन करने लगता है, समझने की कोशिश करने लगता है, कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग बन जाती है। और self-attention से भी अच्छा क्या होता है, multi-head attention, because multi-head attention में आप क्या करते हो कि आप मल्टीपल self-attention मॉड्यूल्स को लाते हो और सभी से ओपिनियन लेते हो। इट्स लाइक एक से भले दो, दो से भले और ज़्यादा लोग, तो ज़्यादा लोगों का ओपिनियन मिलता है तो आपके पास एक ज़्यादा डाइवर्सिफाइड और करेक्ट, अ, कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग फॉर्म होती है, और वही आपका मेन गोल होता है multi-head attention का। So without going into the details की इस ब्लॉक के अंदर क्या चल रहा है, मैं आपको सीधे-सीधे आउटपुट बताता हूँ कि होगा क्या। कि जैसे ही आप इस फर्स्ट वर्ड को भेजोगे या इस फर्स्ट वर्ड के वेक्टर को भेजोगे जो कि खुद 512 डायमेंशन का है, तो multi-head attention क्या करेगा, एक दूसरा वेक्टर बनाएगा Z1 जो कि खुद 512 डायमेंशन का ही होगा, बट ये Z1 बाकी के आसपास वाले वर्ड्स को कंसिडर करेगा, कॉन्टेक्चुअली अवेयर होगा, ठीक है। सिमिलरली जब आप इस x2 को भेजोगे जो कि एम्बेडिंग वेक्टर है R का, तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग Z2 बनेगा जो कि अगेन एक 512 डायमेंशन का वेक्टर होगा। And similarly for U, x3 को जब आप भेजोगे तो आपको Z3 मिलेगा which will again be a 512 dimension का वेक्टर। तो एक चीज़ यहाँ पे बहुत अच्छी चल रही है कि अभी तक जो डायमेंशन है वो कंसिस्टेंट रहा है, 512, 512, 512 ही रह रहा है हर ऑपरेशन के बाद। तो जो भी है हमारा करंट स्टेट ये है कि जब हमने multi-head attention में अपने इनपुट को डाला तो मुझे मेरे हर इनपुट वेक्टर के लिए एक कॉन्टेक्चुअली अवेयर वेक्टर मिला जिसका डायमेंशन तो सेम है बट उसमें और काफ़ी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, ठीक है। अब हम इससे बाहर निकल चुके हैं और अगली जो चीज़ है वो है ये ऐड एंड नॉर्म वाला ब्लॉक। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पर आप एक रेजिडुअल कनेक्शन यूज कर रहे हो। अगर आप ध्यान दो यहाँ पर जो ऐड लिखा हुआ है वो एक्चुअली इस रेजिडुअल कनेक्शन के लिए लिखा हुआ है। सो आप क्या करते हो कि जब आप यहाँ से अपने एक्स को भेजते हो, एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री को भेजते हो, तो एक रास्ते तो वो अंदर चला जाता है multi-head attention के, और दूसरे रास्ते क्या करता है कि वो इस multi-head attention को बाईपास करके आगे पहुँच जाता है। वही देखो मैंने यहाँ पे दिखाया है कि इस रास्ते ये एक्स वन, ये एक्स टू और ये x three as it is यहाँ पे कॉपी पेस्ट हो गए।
ठीक है, तो अब हमारे पास इस जगह पे फिर से दो सेट ऑफ वेक्टर्स हैं। इस जगह पे हमारे पास दो सेट ऑफ वेक्टर्स हैं, एक जो हमें मल्टी हेड अटेंशन के आउटपुट से मिला which is z1, z2 and z3, और दूसरा सेट ऑफ वेक्टर्स है हमारा original input x1, x2, x3। अच्छी बात क्या है कि ये सब के सब 512 डायमेंशन के हैं, विच मीन्स आप इनके ऊपर कोई भी मैथमेटिकल ऑपरेशन लगा सकते हो। हम कौन सा ऑपरेशन लगा रहे हैं? हम कर रहे हैं एडिशन। सो हम क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड कर देंगे, इन दोनों को ऐड कर देंगे और इन दोनों को ऐड कर देंगे। तो इससे क्या होगा कि हमें एक नया सेट ऑफ वेक्टर मिलेगा जो कि हम z1 डैश बुला रहे हैं, z2 डैश बुला रहे हैं, z3 डैश बुला रहे हैं, एंड अगेन ये तीनों भी 512 डायमेंशन के ही हैं। ठीक है, और फाइनली हमें क्या करना है, हमें normalization परफॉर्म करना है। normalization भी कौन सा, लेयर normalization. ठीक है, सो लेयर, लेयर normalization में क्या होता है कि आप हर एक वेक्टर को पकड़ते हो, जैसे कि आपने इस z1 डैश को पकड़ा और इसमें कितने नंबर्स हैं, इसमें 512 नंबर्स हैं। तो आप इन 512 नंबर्स का मीन कैलकुलेट करते हो, स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करते हो, और इन दोनों की हेल्प से इन सारे के सारे 512 नंबर्स को नॉर्मलाइज करते हो या स्टैंडर्डाइज करते हो। बेसिकली एक गिवन रेंज में सारी वैल्यूज को लेके आते हो। और यही काम आप z2 डैश के साथ भी करोगे और यही काम आप z3 डैश के साथ भी करोगे। और यहाँ पर वो गामा और बीटा पैरामीटर भी आ जाता है। अगेन आपको लेयर normalization वाला वीडियो देखना पड़ेगा, बट जो भी है इस ऑपरेशन से क्या होगा कि z1 डैश के कॉरस्पॉन्डिंग आपको एक नया वेक्टर मिलेगा जो कि होगा z1 norm, which will again be a 512 dimension का वेक्टर। z2 डैश के अगेंस्ट आपको मिलेगा z2 नॉर्म अगेन 512, और z3 डैश के बदले आपको मिलेगा z3 norm which is again 512। बस अच्छी बात क्या है कि ये सारे वेक्टर्स नॉर्मलाइज्ड है, मतलब इनकी वैल्यू एक छोटे गिवन रेंज में होंगी। ठीक है, अब यहाँ पर एक दो सवाल आपके मन में आ रहे होंगे, वो मैं जल्दी से क्लैरिफाई कर देता हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन ये होता है कि हम नॉर्मलाइज क्यों कर रहे हैं, वाई नॉर्मलाइज? तो इसका आंसर तो बहुत सिंपल है, मैंने आपको लेयर normalization वाले वीडियो में भी दिया था। बहुत सिंपल सी बात है, to stabilise the training process. So होता क्या है कि जब आप मल्टी हेड अटेंशन के थ्रू ये Z1, ये Z2 और ये Z3 कैलकुलेट करते हो तो ये किसी भी रेंज में हो सकता है। मतलब यहाँ पे कोई अपर लोअर लिमिट नहीं है, बिकॉज आप दो नंबर्स को मल्टीप्लाई कर रहे हो फिर एक और मल्टीप्लिकेशन कर रहे हो, तो होता क्या है कि कोई रेंज डिफाइंड नहीं होता self-attention के आउटपुट का।
तो ये अच्छी बात नहीं है। न्यूरल नेटवर्क ट्रेनिंग जनरली तब स्टेबल होता है जब नंबर्स एक छोटे गिवन रेंज में होते हैं। तो अब हम इन Z1 Z2 के ऊपर x1 x2 और ये x3 add ही कर रहे हैं, तो ये नंबर और बड़े ही हो सकते हैं। तो हमें कुछ तो मैकेनिज्म चाहिए था इन नंबर्स को नॉर्मलाइज करके एक छोटे गिवन रेंज में लाने का, और वही काम कौन कर रहा है, लेयर normalization. ठीक है, तो ये हो गया पहले क्वेश्चन का आंसर कि नॉर्मलाइज करने की ज़रूरत क्यों पड़ी। दूसरा सवाल आपके मन में ये आ रहा होगा कि आ, हम ये बाईपास करके, ये बेसिकली हम ये रेजिडुअल कनेक्शन क्यों यूज़ कर रहे हैं, या फिर हम इसको स्किप कनेक्शन भी बोल सकते हैं। हम क्यों ये एक्स को उठा करके यहाँ पे ला रहे हैं और फिर ऐड कर रहे हैं, ये मैं आपको थोड़ी देर के बाद बताऊंगा, क्योंकि ये सेम चीज़ हम थोड़ा आगे भी करने वाले हैं, तो वो भी मैं आपको एक बार समझा देता हूँ। थोड़ा कॉन्सेप्चुअल सा रीज़न है, तो वो मैं आपको थोड़ी देर के बाद बताता हूँ। बट मीन वाइल अगर आप अब ध्यान दो तो हमारी गाड़ी जो है वो यहाँ पहुँच चुकी है, हम इस जगह पे आ चुके हैं। ठीक है, और इस जगह पे हमारे पास तीन वेक्टर्स हैं, Z1 normalized, Z2 normalized, Z3 norm, Z3 normalized। ठीक है, और अब हमारा जो अगला स्टेशन है वो है ये फीड फॉरवर्ड वाला ब्लॉक, और अब हमें देखना है कि यहाँ पर एग्जैक्टली क्या चल रहा है। तो गाइस, अब हम लोग फोकस करेंगे हमारे Encoder ब्लॉक के इस पार्ट के ऊपर। ठीक है, हम यहाँ पर ऑलरेडी हैं और इस जगह पे हमारे पास ये तीन वेक्टर्स हैं, Z1 norm, Z2 norm, Z3 norm। ठीक है, और अब ये तीनों वेक्टर्स जा करके इस feed-forward network में एंटर करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले what I will do is कि मैं आपको इस feed-forward neural network का आर्किटेक्चर समझाता हूँ जो मुझे रिसर्च पेपर में मिला। सो, यहाँ पर जो feed-forward neural network है वो एक टू लेयर न्यूरल नेटवर्क है, as you can see. So यहाँ से इनपुट जा रहा है, इसको मैं न्यूरल नेटवर्क का पार्ट नहीं मान रहा हूँ, this is the input layer. और यहाँ पे 512 आपके काइंड ऑफ यूनिट्स बोल सकते हो, मतलब आप इस न्यूरल नेटवर्क में, ये जो पूरा न्यूरल नेटवर्क है इसमें 512 डायमेंशनल इनपुट एंटर कर सकते हो। ठीक है, अब बात अगर की जाए इस न्यूरल नेटवर्क की, तो इस न्यूरल नेटवर्क में दो लेयर्स हैं। So this is one layer, this is the second layer. इस वाले लेयर में there are 2048 neurons. ठीक है, और हर न्यूरॉन के अंदर जो आपका एक्टिवेशन फंक्शन है वो है रेल्यू, ये सब आपको ऑलरेडी पता है। और आपका ये जो सेकेंड लेयर है यहाँ पर आपका वापस से 512 न्यूरॉन्स हैं।
और यहाँ पे जो एक्टिवेशन फंक्शन है वो है लीनियर, ठीक है। तो दिस इज द architecture. तो यहाँ पर आपके वेट्स हैं, वेट्स कितने होंगे, यहाँ पर 512 इनपुट है और आपका टोटल नंबर ऑफ न्यूरॉन्स 2048 है, तो इतने वेट्स हैं आपके पास, ठीक है। इसको हम डब्ल्यू वन बुला सकते हैं। और हर न्यूरॉन का खुद का एक बायस है, तो यहाँ पे टोटल मिला के, अ, आपके 2048 बायसेस हैं और उनको हम कलेक्टिवली बी वन से रिप्रेजेंट करेंगे। सिमिलरली अगर आप यहाँ पे बात करो तो यहाँ पर आपके सारे वेट्स को आप डब्ल्यू टू से रिप्रेजेंट करोगे और वो कितने वेट्स होंगे, 2048 क्रॉस 512, ठीक है। और फिर इस लेयर में आपके बायसेस होंगे, टोटल कितने बायसेस होंगे, 512, और उनको मैं बी टू से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ रहा है। अब देखो हमारा ये जो इनपुट है Z one norm, Z two norm, Z three norm, ये इस न्यूरल नेटवर्क में कैसे जाता है। तो होता क्या है कि आप इन तीनों वेक्टर्स को इमेजिन करो कि इन लोगों ने मिलकर के एक मैट्रिक्स फॉर्म कर लिया, एक दूसरे के ऊपर चढ़ गए। तो ये जो मैट्रिक्स है इसका शेप क्या हो जाएगा, थ्री क्रॉस पाँच सौ बारह, तीन वर्ड्स, हर वर्ड 512 डायमेंशनल वेक्टर से रिप्रेजेंट किया जा रहा है, ठीक है। और ये एक साथ इस न्यूरल नेटवर्क में एंटर करेंगे, ठीक है। आप ऐसे समझ सकते हो कि आप एक बैच ऑफ डेटा भेज रहे हो और उस बैच में तीन रोज का डेटा जा रहा है। So this is the first row, this is the second row and this is the third row, but तीनों एक साथ जा रहा है, ठीक है। और ये जा करके मल्टीप्लाई होगा इन वेट्स के साथ। तो basically you are doing this, since ये दोनों सेम है आप ये मल्टीप्लिकेशन कर पाओगे और आपको इस लेयर में three cross two zero four eight dimension का एक मैट्रिक्स मिलेगा, या फिर आप ऐसे बोल सकते हो कि आपको तीन वेक्टर्स मिलेंगे और हर वेक्टर का साइज 2048 है। तो इन अ वे आपने इस न्यूरल नेटवर्क की हेल्प से अपने जो वेक्टर्स हैं उनका डायमेंशनलिटी इंक्रीज कर दिया, ठीक है। फिर ये जो वेक्टर्स मिले इसमें आपने एक बायस वेक्टर ऐड कर दिया, ठीक है। और फिर उसके ऊपर आपने रेल्यू लगा दिया, non linearity. So basically operation क्या हुआ कि अगर आप इन Z one norm, Z two norm, Z three norm को कलेक्टिवली जेड नॉर्म बुलाओ ये वो मैट्रिक्स है थ्री क्रॉस पाँच सौ बारह वाला। तो इसके साथ आपने डब्ल्यू वन को डॉट प्रोडक्ट किया विच इज़ दिस, और उसमें आपने ऐड क्या कर दिया बी वन, और इस पूरी चीज़ के ऊपर आपने रेल्यू लगा दिया। तो यहाँ पर इस लेयर में आपको ये ऑपरेशन मिल रहा है, ठीक है। अब बात आगे बढ़ी, आप अगले लेयर में गए, अगले लेयर में फिर से ये वेट्स हैं, तो आपने फिर क्या किया, ये जो पूरी क्वांटिटी आई, ये जो पूरा मैट्रिक्स आया, इसको फिर से डॉट प्रोडक्ट किया डब्ल्यू टू के साथ विच इज़ दिस वेट, और फिर उसमें ऐड किया बी टू। सो ये हो रहा है एग्जैक्टली, ठीक है। अब नोटिस करने वाली बात क्या है कि यहाँ पर हमारे पास जो मैट्रिक्स था उसका शेप था थ्री क्रॉस टू जीरो फोर एट, इसको हमने वापस से मल्टीप्लाई कराया two zero four eight multiplied by पाँच सौ बारह से, तो सिंस ये दोनों सेम था तो हमें वापस थ्री क्रॉस पाँच सौ बारह का मैट्रिक्स मिला। थ्री क्रॉस पाँच सौ बारह का मैट्रिक्स मतलब हमें वापस तीन ऐसे वेक्टर्स मिले जिनका डायमेंशन पाँच सौ बारह था। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने फर्स्ट लेयर की हेल्प से डायमेंशनैलिटी इंक्रीज किया अपने वेक्टर्स का, पाँच सौ बारह से टू जीरो फोर एट पे लेके गए, और फिर अगले लेयर की हेल्प से आपने डायमेंशनैलिटी वापस रिड्यूस करके पाँच सौ बारह पे ही वापस ले आए, ठीक है। अब ऑब्वियसली आपके दिमाग में सवाल आएगा कि फिर फायदा क्या हुआ, पहले हमने डायमेंशनैलिटी बढ़ाया और फिर हमने डायमेंशनैलिटी घटा ही दिया, तो फिर फायदा क्या हुआ। यहाँ पर वापस मुझे एक मैट्रिक्स मिल गया जो कि थ्री कॉमा पाँच सौ बारह ही है। It's basically again three vectors and all of them are of the same shape of पाँच सौ बारह। तो फायदा क्या हुआ, फायदा क्या हुआ रफली मैं आपको बता देता हूँ। फायदा ये हुआ कि हम रेल्यू की हेल्प से थोड़ा नॉन लीनियरिटी इंट्रोड्यूस कर पाए, ठीक है। बाकी डिटेल में मैं आपको थोड़ी देर बाद समझाता हूँ, ठीक है। इन शॉर्ट हम यहाँ पहुँच चुके हैं इस जगह पे। हमारा इनपुट इस फीड फॉरवर्ड न्यूरल नेटवर्क में घुसा, उसके ऊपर दो ट्रांसफॉर्मेशंस हुए और उन दोनों ट्रांसफॉर्मेशंस के बाद मुझे वापस सेम शेप का वेक्टर्स मिल गए हैं और अब हम इस जगह पे खड़े हैं। अब यहाँ पे फिर से मुझे ऐड एंड normalization लगाना है। सो यहाँ पे देखो फिर से इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है कि हम वही काम दोबारा कर रहे हैं कि हम इस जगह पे जो भी हमारा इनपुट था उसको बाईपास कर रहे हैं with the help of this residual connection और ऊपर लेके जा रहे हैं, ठीक है। सो हमने क्या किया, ये हमारा इनपुट था Z one norm, Z two norm, Z three norm, इसको मैं एज इट इज बाईपास करा रहा हूँ और कहाँ लेके आ रहा हूँ, इस जगह पे जहाँ पे हमारा feed forward neural network का आउटपुट बैठा हुआ है। ठीक है, तो मैं feed forward neural network के आउटपुट को वाई वन, वाई टू और वाई थ्री बुला रहा हूँ, और ये Z one norm, Z two norm, Z three norm as it is उठ के यहाँ पे आ गया। मजे की बात क्या है, ये सब के सब वेक्टर्स 512 डायमेंशन के हैं, which means आप इनके बीच में मैथमेटिकल ऑपरेशंस कर सकते हैं। एंड गेस what, आपको एडिशन परफॉर्म करना है, तो आपने फिर से एडिशन परफॉर्म किया और इस एडिशन से आपको फिर से नए सेट ऑफ वेक्टर्स मिले जो कि अगेन 512 डायमेंशनल है। इनको मैं Y one dash, Y two dash और वाई थ्री डैश बुला रहा हूँ। और अब मुझे इन नए वेक्टर्स के ऊपर क्या करना है, फिर से लेयर normalization लगाना है। सो, वही मैंने यहाँ पे किया। ये रहा हमारा लेयर normalization लेयर, और इसके ऊपर हर वेक्टर के ऊपर हमने लेयर नॉर्म लगा दिया, जिससे हमें फिर से नए वेक्टर्स मिले which is Y one norm, Y two norm and Y three norm. ठीक है, बिल्कुल सेम तरीके से लेयर normalization हो रहा है, सेम टू सेम। ठीक है, और अब इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि ये जो वाई वन नॉर्म है और ये जो वाई टू नॉर्म है और ये जो वाई थ्री नॉर्म है, ये जाएंगे नेक्स्ट Encoder ब्लॉक में। मतलब हम यहां पहुंच चुके हैं हमारी जर्नी में इस जगह पे, दिस इज द आउटपुट, और यही आउटपुट अब अगले वाले Encoder ब्लॉक में घुसेगा। तो जैसे ये x1, x2 और x3 हमारा फर्स्ट Encoder ब्लॉक के लिए इनपुट का काम कर रहे थे, सिमिलरली ये y1 norm, y2 norm और ये y3 norm हमारे नेक्स्ट Encoder ब्लॉक के लिए इनपुट का काम करेंगे। और फिर यहाँ पे सेम चीज़ें रिपीट होंगी। यहाँ पर भी एक multi-head attention ब्लॉक बैठा हुआ है, उसके साथ हम ऐड एंड नॉर्मलाइज करेंगे, फिर उसमें भी एक feed-forward neural network बैठा हुआ है और उसके साथ भी हम ऐड एंड नॉर्म करेंगे। और फिर हम ऐसे आगे बढ़ते चले जाएंगे, अगले को देते जाएंगे, अगले को देते जाएंगे एंड सो ऑन। इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है, ये आपको ध्यान में रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है, कि इस Encoder ब्लॉक में जो भी आपके पैरामीटर्स हैं which is weights and biases, जैसे कि multi-head attention के आपके जो भी वेट्स एंड बायसेस हैं या फिर फीड फॉरवर्ड के जो भी वेट्स एंड बायसेस हैं, these are different from the parameters of this encoder block. और ये ऑब्वियस बात है, राइट, सेम तो हो ही नहीं सकते। ये आपको प्लीज याद रखना है कि हर Encoder ब्लॉक भले ही कॉपी पेस्ट है in terms of architecture, but in terms of parameters they are different. Her Encoder ब्लॉक के अपने खुद के पैरामीटर वैल्यूज हैं जो अपने हिसाब से बैक प्रोपगेशन के दौरान बदलते रहते हैं। ठीक है, तो आई रियली होप आपको ये पूरी चीज़ समझ में आ गई। If I can give you a quick summary, हम इनपुट से स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ पे हमारा सेंटेंस था हाउ आर यू। इनपुट के अंदर हमने तीन ऑपरेशंस लगाए, टोकनाइजेशन, एम्बेडिंग, पोजिशनल एनकोडिंग। इससे हमें जो भी आउटपुट मिला उसको हमने भेजा हमारे फर्स्ट Encoder ब्लॉक में, जहाँ पे हमने सबसे पहले मल्टी हेड अटेंशन लगाया। उस मल्टी हेड अटेंशन के ऊपर रेजिडुअल कनेक्शन लगा करके लेयर normalization किया। उसके बाद आगे बढ़े, उस आउटपुट को हमने भेजा फीड फॉरवर्ड के पास। फीड फॉरवर्ड ने अपनी प्रोसेसिंग की, उसके बाद फिर से residual add and layer normalization. उससे जो आउटपुट मिला उसको हम भेज रहे हैं अगले वाले Encoder ब्लॉक में, जहां पर ये सेम चीजें रिपीट होती जा रही हैं। और फिर यही सेम काम हमने सिक्स टाइम्स रिपीट किया है। और फाइनली यहाँ पे जाके आपको जो आउटपुट मिलता है उन वेक्टर्स को, आई गेस आप इमेजिन कर पा रहे हो, यहाँ पे भी जो आपको आउटपुट मिलेगा वो थ्री क्रॉस पाँच सौ बारह ही मिलेगा, वो कभी भी बदलेगा नहीं। यहाँ से हमेशा किसी भी जगह पे आप पकड़ो, यहाँ पे आपको थ्री क्रॉस पाँच सौ बारह ही मिलेगा, और यहाँ से जब निकलोगे तो थ्री क्रॉस पाँच सौ बारह ही निकलेगा। और ऐसा करते करते जब आप लास्ट Encoder ब्लॉक क्रॉस कर जाओगे, वहां पे जो आपको आउटपुट मिल रहा है वो आप भेजोगे अपने डिकोडर के पास। And this is how the encoder block या encoder part of the transformer functions. ठीक है, तो आई रियली होप आपको आर्किटेक्चर पॉइंट ऑफ व्यू से कोई कंफ्यूजन नहीं है। स्पेशली मैंने बहुत ब्लॉग्स और वीडियोस देखे हैं, वहाँ पर ये फीड फॉरवर्ड जो न्यूरल नेटवर्क है उसका आर्किटेक्चर सही से नहीं समझाया जाता है। आई रियली होप आपको ये पूरी चीज़ समझ में आ गई। ठीक है, जस्ट मेक श्योर दो लेयर्स हैं, फर्स्ट लेयर में टू ज़ीरो फोर एट न्यूरॉन्स हैं और ReLU non activation, I am sorry ReLU activation लगा हुआ है, और यहाँ पर पाँच सौ बारह न्यूरॉन्स हैं और लीनियर एक्टिवेशन लगा हुआ है। That is the architecture of this feed forward block. ठीक है, सो अब हम लोग क्या करेंगे, कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपके दिमाग में आ रहे होंगे, उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। अब मुझे लगता है कि ये तीन क्वेश्चंस आपके दिमाग में आ सकते हैं इस पूरे डिस्कशन के बाद, और मैं चाहता हूँ ये तीनों क्वेश्चंस मैं आपके साथ डिस्कस करूँ, एटलीस्ट मेरा क्या ओपिनियन है इसके बारे में। So, uh, the first question is कि Encoder वाले सेक्शन में ये रेजिडुअल कनेक्शंस क्यों यूज़ किए गए?
ये क्वेश्चन मैंने पहले भी पॉइंट आउट किया था, बट उस टाइम मैंने बोला था कि मैं आपको इसका आंसर बाद में बताता हूँ। <laughs> उसका एक मेन रीज़न ये था कि इसका सही आंसर मुझे भी नहीं पता, और मुझे ऐसा लगता है कि शायद किसी को भी नहीं पता, क्योंकि इसका एक्सप्लेनेशन ओरिजिनल पेपर में नहीं दिया गया है कि क्यों रेजिडुअल ब्लॉक्स यूज़ किए गए या रेजिडुअल कनेक्शंस यूज़ किए गए। बस इतना पता है कि ये कनेक्शंस इंपॉर्टेंट तो होते हैं। क्यों पता है मुझे कि ये इंपॉर्टेंट है? बिकॉज मैंने एक कैगल नोटबुक पढ़ रहा था मैं, और उस कैगल नोटबुक के कमेंट सेक्शन में मैंने पढ़ा कि कोई एक बंदा था जिसने ये पूरा का पूरा transformer architecture स्क्रैच से कोड किया यूजिंग पाईटॉर्च। बस उसने एक काम किया, एक्चुअली उससे गलती हो गई कि उसने गलती से ना ये रेजिडुअल कनेक्शंस ऐड नहीं किए, बाकी सब कुछ एज इट इज काम कर रहा था। तो ही रियलाइज्ड कि उसने जो transformer architecture कोड किया है उसका performance was not that great. But जैसे ही उसने वापस पेपर पढ़ा और उसने रियलाइज किया कि उसने ये कनेक्शन मिस कर दिए, और उसने जब ये कनेक्शंस दोबारा कोड किए तो उसका परफॉर्मेंस वापस सही रहने आने लग गया। तो दिस शोज कि ये कनेक्शंस हैं तो इम्पोर्टेंट, बट एग्जैक्टली ये करते क्या है ये क्लैरिटी आपको मिलेगी नहीं, बिकॉज मैंने बहुत सर्च किया, लोगों ने स्पेकुलेशंस कर रखे हैं कि ये रीज़न हो सकता है, दूसरा रीज़न हो सकता है, बट किसी के पास एग्जैक्ट आंसर नहीं है। तो मैं आपको बस इतना ही बता सकता हूँ कि मैंने क्या-क्या पढ़ा है। सो, दो मेजर रीजंस हो सकते हैं ResNet actually residual connections use करने के। पहला रीजन है स्टेबल ट्रेनिंग। सो अगर आपने सी एन एन आर्किटेक्चर्स पढ़े होंगे तो आपने शायद रेजनेट पढ़ा होगा। तो ResNet was the first architecture जहाँ पे ये रेजिडुअल कनेक्शंस इंट्रोड्यूस किए गए थे, और वहाँ पर जो रीज़न बताया गया था इन कनेक्शंस को यूज़ करने का वो था कि इनको यूज़ करने से आपका ट्रेनिंग थोड़ा सा स्टेबल हो जाता है, specially if you have very deep neural networks. So deep neural networks में क्या होता है, वैनिशिंग ग्रेडियंट का प्रॉब्लम होता है, राइट? सो होता क्या है कि आप बहुत बड़े न्यूरल नेटवर्क में जैसे जैसे पीछे आके ग्रेडियंट अपडेट करते जाते हो तो ग्रेडियंट्स और छोटे होते चले जाते हैं, राइट? तो वहाँ पर अगर आप ये रेजिडुअल कनेक्शंस यूज करते हो तो आप ये जो कॉम्प्लेक्स पार्ट है आपके न्यूरल नेटवर्क का उसको स्किप करके आगे पहुँच जाते हो। सो बेसिकली यहाँ पे जो छोटा होने वाला था ग्रेडियंट वो पार्ट आप स्किप कर जा रहे हो। तो इन अ वे आप अपने ग्रेडियंट फ्लो को एक ऑल्टरनेट पाथ प्रोवाइड करते हो, और ऐसा जब आप बार बार करते हो तो आपका जो ग्रेडियंट है वो बहुत ज़्यादा श्रिंक नहीं करता है, उसकी कुछ वैलिड वैल्यू रह जाती है जिससे फिर आपके पैरामीटर्स अपडेट होते रहते हैं। So one of the main reasons why we use residual connections is कि it provides stable training specially in a deep neural network. तो यहाँ पे भी we have a deep neural network, right? There are 6, uh, encoder stacks या encoder blocks and we have 6 decoder blocks as well. यहाँ पे भी रेजिडुअल कनेक्शंस हैं, वो अभी हमने डिस्कस नहीं किया, बट जो भी है this could be one of the reasons. Reason number 2 is कि ये आपका ओरिजिनल जो फीचर्स हैं उसको एज इट इज आगे भेज देता है। मतलब ये जो ट्रांसफॉर्मेशंस हो रहे हैं इनको स्किप करवा देता है, तो इससे भी कभी-कभी फायदा होता है। नाउ इमेजिन अ सिनेरियो कि आपने मल्टी हेड अटेंशन अप्लाई किया अपने डेटा पे एक्स के ऊपर, और समहाउ मान लो कि ये मल्टी हेड अटेंशन अच्छे से काम नहीं किया, तो यहाँ पे आपकी जो एम्बेडिंग्स थी जो कि फिर भी थोड़ी ठीक-ठाक थी और आपका काम चला रही थी, जैसे ही वो इस मल्टी हेड अटेंशन में घुसी तो सिंस ये अच्छे से काम नहीं कर रहा है, तो यहाँ से जो आपको नई कॉन्टेक्चुअली अवेयर एम्बेडिंग्स मिली वो एक्चुअली और ज़्यादा ख़राब थी, मतलब इसके कंपैरिजन में और ज़्यादा ख़राब थी। तो ये ख़राब डेटा लेके आप और आगे बढ़ोगे तो परफॉर्मेंस ख़राब आएगा। तो यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, आप एक ऑल्टरनेट पाथ प्रोवाइड कर रहे हो अपने इनपुट को, और आप बोल रहे हो कि अगर लेट्स से ये ट्रांसफॉर्मेशंस अच्छे नहीं रहे तो तुम इसको भूल करके या इसको छोड़ करके भी you can focus on the original features जो शुरू में था, जो कि फिर भी थोड़ा ठीक ठाक था, तुम उस पर एटलीस्ट फोकस कर सकते हो, राइट। तो this is the second speculation जो लोग लगाते हैं कि ये ऑल्टरनेट पाथ प्रोवाइड करके आप जो ओरिजिनल फीचर्स हैं उनको एज इट इज आगे भेज रहे हो, it's like identity operation perform कर रहे हो। और इससे ये फ़ायदा है कि अगर कोई ट्रांसफॉर्मेशन फ़ायदा करने के बदले नुकसान पहुंचा रहा है तो आप एटलीस्ट अपने जो ओरिजिनल फीचर्स हैं उनको ही यूज़ कर पाओ आगे चल के, राइट। तो ये दो मेजर रीजंस मुझे दिखाई देते हैं कि हो सकते हैं, आ, जिनकी वजह से हमने ये रेजिडुअल कनेक्शंस यूज़ किए हैं। बाकी यार अगर आपको लगता है कि आपके पास कुछ इसका आंसर है, आप प्लीज़ कमेंट में टाइप करके बताना, आ, बाकी लोगों को भी फ़ायदा होगा। तो this was the first question. I know मैंने बहुत अच्छे से आंसर नहीं किया, बट उसका रीज़न ये है कि मुझे खुद नहीं पता। अगला जो एक क्वेश्चन आपके दिमाग में आ सकता है वो ये है कि हमने मल्टी हेड अटेंशन यूज़ किया, वो तो हमें समझ में आता है बिकॉज मल्टी हेड अटेंशन की हेल्प से हम कॉन्टेक्चुअली अवेयर एम्बेडिंग्स जनरेट कर पा रहे हैं, बट फिर हमने उसके बाद ये फीड फॉरवर्ड न्यूरल नेटवर्क क्यों लगाया, ये एक क्वेश्चन आपके दिमाग में आ सकता है या आना चाहिए। अब अगेन ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसका क्लियर आंसर मेरे पास नहीं है, या फॉर दैट मैटर मेरे को लगता है अभी किसी के पास भी नहीं है। अ, सो, एक कॉमन आंसर जो आपको देखने को मिलेगा वो ये है कि with the help of this feed forward neural network आप थोड़ा सा ना नॉन लीनियरिटी कैप्चर कर पाते हो अपने डेटा के अंदर जो भी है, क्योंकि मल्टी हेड अटेंशन आपने लगाया, उसकी हेल्प से आपने कॉन्टेक्चुअली अवेयर एम्बेडिंग्स जनरेट की, बट ये जो पूरा का पूरा प्रोसेस है वो है तो लीनियर, राइट? अगर आप एक बार देखो जा करके self-attention काम कैसे करता है तो आप नोटिस करोगे कि सारे के सारे operations are linear in nature. तो अगर आपके पास कुछ ऐसा डेटा है जहां पर there is some form of non linear complexity, तो उस नॉन लीनियर कॉम्प्लेक्सिटी को कैच करने के लिए आपको feed-forward neural network की ज़रूरत पड़ेगी। एंड दैट इज वाई हमने हमारे फर्स्ट वाले लेयर में रेल्यू एक्टिवेशन फंक्शन यूज़ किया था, so that it can catch some of the non linearity. तो ये आपको सबसे कॉमन नैरेटिव मिलेगा अगर आपसे कोई भी पूछेगा कि feed-forward neural network क्यों यूज़ किया गया। बट अगेन, जैसा कि मैंने बोला कि it's a grey area, paper में ज़्यादा कुछ बताया नहीं गया है और ये एक एक्टिव रिसर्च का एरिया है। इनफैक्ट अभी तक भी इसके ऊपर रिसर्च चल रहा है और पेपर्स आ रहे हैं। इनफैक्ट मुझे एक पेपर मिला, अ, जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ। So this is one of the papers जो मुझे दिखाई दिया गूगल करने के बाद, that transformer feed forward layers are key value memories. So ये एक अलग ही पर्सपेक्टिव शो करता है ये पेपर कि ट्रांसफॉर्मर्स में जो, अ, feed forward neural network use हुआ है वो एक्चुअली एक की वैल्यू मेमोरी स्टोर की तरह काम करता है। ठीक है, यहाँ पर आप अगर पढ़ोगे एब्स्ट्रैक्ट में तो भी आपको चीज़ें थोड़ी समझ में आएंगी। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है कि feed forward layers constitute two thirds of the transformer models parameters. मतलब ट्रांसफॉर्मर के अंदर जितने भी पैरामीटर्स हैं उसमें से टू थर्ड जो हैं वो आते हैं feed-forward neural network से, बाकी जो है वो आते हैं आपके self-attention वाले, अ, लेयर्स से। Yet their role in the network remains under explored. इस पेपर का <laughs> स्टार्टिंग लाइन ही यही है कि भले ही इतने सारे weights feed forward neural network की वजह से हैं, बट अभी भी लोगों के दिमाग में फुल क्लैरिटी नहीं है कि उनको यूज़ क्यों किया गया। एम्पेरिकली यूज़ किया गया, रिजल्ट्स अच्छे आए, ठीक है, बट क्या रीज़न है वो अभी तक सही से एक्सप्लोर्ड नहीं है। So we show that feed forward layers in transformer based language models operate as key value memories where each key correlates with textual patterns in the training examples and each value induces a distribution over the output vocabulary. So थोड़ा सा ना टेक्निकल सा पेपर है, uh, and I'll be honest, मैंने भी अभी इसको पूरी तरीके से एक्सप्लोर नहीं किया है, but I am really excited because ये थोड़ा सा अलग पर्सपेक्टिव दे रहा है जितना मैंने अभी तक इंटरनेट पे पढ़ा है।
सो आई वुड रिकमेंड आप भी ये पेपर पढ़ो और अगर आपको कुछ चीज़ें समझ में आती हैं तो आप भी यहाँ पे कमेंट में लिखो इस वीडियो में, सो दैट फ्यूचर में अगर मैं आता हूँ इस वीडियो पे या फिर आप लोगों में से कोई आते हो तो थोड़ा सा और हमारा ज्ञान बढ़े। But right now I am just giving you this generic सा आंसर दैट, uh, थोड़े और कॉम्प्लेक्स नॉन लीनियर पैटर्न्स को कैप्चर करने के लिए आप feed forward neural network का इस्तेमाल करते हो, uh, ट्रांसफॉर्मर्स के अंदर। And the final question is कि हमारे transformer architecture में जो Encoder है उसमें 6 Encoder ब्लॉक्स क्यों यूज़ किए गए? एक्चुअली क्वेश्चन ये होना चाहिए कि एक से ज़्यादा ब्लॉक्स यूज़ करने की ज़रूरत क्यों पड़ी। अब ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसका आंसर थोड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड है और वो मैं आपको बता सकता हूँ। अ, उसका आंसर बहुत सिंपल है। आंसर ये है कि लैंग्वेज बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है, ह्यूमन लैंग्वेज, और उसको समझ पाना बहुत मेहनत का काम है। और अगर आप सिर्फ एक Encoder ब्लॉक यूज़ करते हो तो आपको सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं और आप बहुत सही तरीके से लैंग्वेज का अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं कर पाते। सो इन शॉर्ट आपको एक ऐसा मॉडल चाहिए जिसका representation power is very high, और वो तभी आएगा जब आप मल्टीपल लेयर्स स्टैक करोगे एक दूसरे के ऊपर। तो दैट इज वाई जो भी क्रिएटर्स हैं ट्रांसफॉर्मर्स आर्किटेक्चर के, उन लोगों ने ये सोचा कि एक से ज़्यादा Encoder, अ, ब्लॉक्स को हम स्टैकअप करते हैं। अ, छः क्यों, ये भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बट अगेन इसका आंसर है कि एम्पेरिकली जो बेस्ट रिजल्ट्स निकल के आए वो 6 पे आए, बट ये नंबर वेरी करता है। मतलब आप देखोगे और डिफरेंट transformer आर्किटेक्चर्स में ये नंबर वेरी करता है और ये डिपेंड करता है कि आप किस एप्लीकेशन के लिए ट्रांसफॉर्मर बना रहे हो और उसके हिसाब से ये मॉडिफाई किया जा सकता है। बट या नटशेल में मल्टीपल Encoder ब्लॉक्स को स्टैकअप करने के पीछे का जो सबसे, अ, इम्पॉर्टेंट रीज़न था वो यही था कि, अ, लैंग्वेज को पूरी तरीके से समझ पाने के लिए you need a model with very good representation power, और वो तभी आएगा जब आप you know multiple layers of models को या, अ, लेयर्स को स्टैकअप करोगे। ठीक है, Deep Learning is all about that only. Deep Learning में डीप का मतलब ही यही है कि आप और ज़्यादा ज़्यादा लेयर्स ऐड करके एक डीपर रिप्रेजेंटेशन क्रिएट करने की कोशिश करते हो अपने डेटा की, जिसके थ्रू आपको ऐसा फील होता है कि आप, अ, जो भी छुपा हुआ है डेटा में, जो भी पैटर्न्स छुपे हुए डेटा में, उसको आप डिकोड कर सकते हो। सो या वही सेम फिलॉसफी यहाँ पे यूज की गई है to create a deep neural network. ठीक है, so with that I guess, uh, this video is over. यहाँ पर अब मुझे और कुछ नहीं बोलना Encoder वाले पार्ट में, बट या अब इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ज़्यादा इंटरेस्टिंग जो पार्ट है वो आने वाला है और वो है डिकोडर वाला पार्ट। अ, इसके बारे में हमने ज़रा भी बात नहीं की है। यहाँ पे थोड़ा सा आपको और ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी देखने को मिलेगा, बट इंटरेस्टिंग होगा। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो समझ में आया और अच्छा लगा तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ do subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।